नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की क्रिप्टो विश्लेषण में। सबसे पहले मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि कल की वीडियो में मैंने अंग्रेज़ी का काफ़ी ज़्यादा प्रयोग किया था। यकीन मानिए ये एक परीक्षण था, मैं जानना चाहता था कि हमारी जो ऑडियंस है वो किस भाषा में निपुण है और किस भाषा का प्रयोग मुझसे चाहती हैं। निष्कर्ष निकला, मैंने बहुत कमेंट पढ़े। आज से हर वीडियो में हम हिंदी का भरसक प्रयोग करेंगे। अब एसईसी के बारे में बात करेंगे, क्या चांसेस है इथेरियम की स्पॉट ईटीएफ आने के, Blackrock कैसे टोकनाइजेशन के माध्यम से नया कॉइन लॉन्च कर रहा है। आप सब कॉइन प्रेमी जो हमेशा मुझसे सवाल पूछते हैं कि मुझे 100 गुना वाला कॉइन दे दो, आज शायद आपको एक जवाब मिल जाएगा क्योंकि Blackrock दुनिया की सबसे बड़ी एसेट मैनेजमेंट कंपनी फाइनली अपना खुद का टोकन लॉन्च कर रही है। Blackrock सबसे ज़्यादा बुलिश है क्रिप्टो के बारे में, ये क्रिप्टो के लिए जनरली बहुत अच्छी न्यूज़ है। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India आपका स्वागत है। अगर आप चैनल से जुड़े नहीं हैं तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए। Anyways, without any further ado, बिना समय व्यर्थ किए हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कि हमने पिछले दो दिनों से आपको जो बार-बार आश्वासन दिया था कि क्रिप्टो को बॉटम आ चुका है, क्रिप्टो यहाँ से बाउंस करेगा। आप देख सकते हैं 61,000 से क्रिप्टो ने अच्छा खासा बाउंस लिया। अब जो है ऑरेंज बॉक्स को तोड़ने के लिए उसको एक भरसक प्रयास की आवश्यकता थी, जिसमें अच्छी वॉल्यूम के साथ बड़ी कैंडल, कन्विंसिंग कैंडल्स ने काफ़ी जद्दोजहद के बाद 16 घंटे की मुठभेड़ के बाद इन आतंकियों को मार गिराया गया और फाइनली बिटकॉइन ने ऑरेंज बॉक्स नामक आतंकी को पार पाकर अगली तरफ अपना रुख किया है और 68,000, 68,000 पर कहीं ना कहीं हमें रिजेक्शन मिली हमारी ऑरेंज लाइन से, अगली ऑरेंज लाइन से, एक पड़ाव से दूसरे पड़ाव के बीच में। और अब आप देखेंगे कि जो एटलीस्ट डाउन ट्रेंड, एक नीचे गिरता हुआ ट्रेंड जो बना था, वो फाइनली टूट चुका है। और अब मेरा मानना है कि जो 63,800 का ऑरेंज बॉक्स है वो काफ़ी सुदृढ़ सपोर्ट का काम देगा, क्योंकि हमने ऑलमोस्ट डेली कैंडल इसके नीचे नहीं क्लोज की है। 4 घंटों में आपको लगेगा। और रेजिस्टेंस के मामले में ज़रूरी है 68,500 एक रेजिस्टेंस का काम करता रहेगा, क्योंकि अभी मार्केट में कल का जो मार्केट का पंप का कारण था वो आप वैसे जानते होंगे, जेरोम पावेल जो कि फेड के चेयरमैन हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छी स्पीच दी यूएस की इकोनॉमी के बारे में, रेट कट्स के बारे में, तो उसके कारण मार्केट में काफ़ी हर्षोल्लास था। बिटकॉइन, मैं ये नहीं कहूँगा, मेरा हक बनता है और मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको सही आश्वासन दूँ। मैं आपको ये आश्वासन नहीं दूंगा कि बिटकॉइन शायद कल परसों ही 74,000 पार करके नया ऑल टाइम हाई बनाए, क्योंकि अब मार्केट में थोड़ा सा मूव कॉशियस रहेगा। जब एक यूफोरिया जिसको कहते हैं, जब एक प्रगति का जो रुख है वो रुक जाता है, तो उसके बाद दोबारा से उसी तरीके का हर्षोल्लास आने में थोड़ा सा समय लगता है। तो आप थोड़ा सा कुर्सी की पेटियां थोड़ा बांध के रखिएगा, क्योंकि हो सकता है मार्केट आपको बोर करके, जैसे मैंने आपको 48 घंटे पहले कहा था कि अविश्वास प्रतिस्थापित करे, बट अगर आप आसपास मुड़कर देखेंगे तो ओवरऑल मार्केट सिचुएशन बहुत अच्छी लग रही है। कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि फेड कैसे कई सालों के बाद रेट कट करना शुरू करेगा, बट फेड ने कहा है कि हमने इस बार एटलीस्ट रेट चेंज नहीं करेंगे। पांचवी मीटिंग जिसमें रेट कट नहीं किया था, रेट हाइक भी नहीं किया था, पर ये उन्होंने आश्वासन दिया है कि हम इस साल में तीन रेट कट करेंगे। हम दोस्तों ऑलरेडी मार्च अप्रैल में बैठे हुए हैं, मुश्किल से नौ महीने बचे हैं। नौ महीने में तीन रेट कट काफ़ी ज़्यादा बुलिश न्यूज़ है और इसीलिए मार्केट को काफ़ी इससे कॉन्फिडेंस आया कि अगर फेड तीन रेट कट करते हैं तो इसका मतलब मार्केट में नए किस्म की मनी सप्लाई आएगी। और मैं आपको याद दिला दूं दोस्तों, 2021 की बुल मार्केट अलग थी, सब लोग घर में लॉक्ड थे, मार्केट में इतना पैसे की सप्लाई थी, रेट ज़ीरो था इंटरेस्ट रेट। आप सोच सकते हैं लोग लोन ले लेकर क्रिप्टो खरीदते थे, बजाय कि आज जो लोगों के पास पचास चीज़ें हैं, उनको घूमना भी है, उनको वेकेशन भी करना है, उनको बच्चों की वॉटेवर वॉटेवर भी करना है ना, जो भी है, है ना। बट मैं आपको मैक्रो आउटलुक दिखाना चाहूँगा, वो बहुत बुलिश है। आप देख सकते हैं स्टॉक मार्केट ने क्या ज़बरदस्त पंप लिया, बिटकॉइन ने स्टॉक मार्केट को ही क्लोन करने की कोशिश की, बट स्टॉक मार्केट का पंप अलग लेवल का था। स्टॉक मार्केट ने कल एक नया ऑल टाइम हाई, यूएस के स्टॉक मार्केट ने नया ऑल टाइम हाई घोषित किया। हमारी चिंता का विषय, मैं क्यों कह रहा हूं कि हम कल चौहत्तर हज़ार या हम उसी किस्म का हर्षोल्लास शायद बहुत जल्दी नहीं देखेंगे, क्योंकि एक चिंता का विषय ये है जो मैं कई दिनों से मेरी पजल तोड़ने की कोशिश कर रहा हूं कि Blackrock और फिडिलिटी को हुआ क्या है। जीबीटीसी लगातार वही 300-400 मिलियन डॉलर के बिटकॉइन रोज बेच रहा है, जो उससे एक्सपेक्टेड भी है, और वो ऑलमोस्ट 50% अपने बिटकॉइन बेच चुका है जो उसके पास थे, राइट। और सारे यूजर्स तो बेचेंगे नहीं, कुछ तो रखेंगे भी, कुछ को तो फर्क नहीं पड़ता है, कुछ लोग भूल भी चुके हैं, मर चुके हैं। बट Blackrock और इथेरियम, Blackrock और फिडिलिटी क्यों नहीं खरीद रहे हैं? शायद एक कारण ये हो सकता है कि Blackrock ने कल अनाउंस कर दिया कि वो अपना टोकन लॉन्च करेंगे इथेरियम नेटवर्क पर, अपना एक टोकन, एक नया फंड, एक नया कॉइन लॉन्च करेंगे। अब इसको आप समझिए ये क्या होगा। मेरे ख्याल से ये ऑलमोस्ट जो है ये एक तरह से एक यूएसडीटी की तरह स्टेबल कॉइन होगा। बिल्ड टोकन है इसका नाम, ठीक है। It is fully backed by cash, use US treasury bills and repurchase agreement. It will provide yield paid out by blockchain every day to token holders. तो एक तरह से एक स्टेबल कॉइन है, यूएसडी का एक रिप्लेसमेंट है जो आपको रोज यील्ड प्रोवाइड करेगा। जैसे आज यूएसडीटी को अगर आप स्टेक करते हैं तो आपको यील्ड मिलती है, तो एक तरह से आपका एक ऐसा यूएस डॉलर होगा ये स्टेबल कॉइन की तरह, जो आपको फेडरल गवर्नमेंट बैंकों से ज़्यादा अच्छा रिटर्न प्राप्त करे देगा, अच्छा फिक्स्ड रिटर्न प्राप्त करेगा। सो, मेरा मानना है कि काफ़ी रेवोल्यूशनरी है, ना केवल इसलिए कि Blackrock इसको लॉन्च कर रहा है, बल्कि एक बड़ी प्राइवेट कंपनी अमेरिका की राष्ट्रीय मुद्रा जो कि डॉलर है उसके खिलाफ खड़ा होकर उसके कंपटीशन में कुछ निकालने की कोशिश कर रहा है। ये वही तरह से बात है कि मान लीजिए कि भारत में ओएनजीसी या गेल की जगह जो तेल का खनन है वो रिलायंस शुरू कर दे। वो एक तरह से मार्केट के लिए बड़ी रेवोल्यूशनरी चीज़ है कि एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो राष्ट्रीय प्रॉपर्टी है उसको एक प्राइवेट कंपनी बनाना शुरू कर दे। और मुद्रा जो है वो सही में राष्ट्र धन है। अगर उसको, मुद्रा को, उसके क्लोन को Blackrock जैसी कंपनी बनाना शुरू कर दे तो ये क्रिप्टो के लिए बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि क्रिप्टो का पूरा मूल यही है कि डिसेंट्रलाइजेशन, सरकारों पर और बैंकों पर निर्भर ना रहना और आत्मनिर्भरता, ये क्रिप्टो का सबसे बड़ा मूल है। और Blackrock का इस मूव को जो है डेफिनेटली काफ़ी वेलकम किया जा रहा है। और इथेरियम बेस्ड है तो कहीं ना कहीं इथेरियम को भी इसके चलते बूस्ट मिलेगा। इथेरियम के स्पॉट ईटीएफ को इस, इस कदम के चलते काफ़ी प्रोत्साहन मिलेगा, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर बिटकॉइन का स्पॉट ईटीएफ अप्रूव हुआ है तो उसका काफ़ी हद तक श्रेय Blackrock को और ग्रे स्केल को जाता है। और अब इथेरियम के, के चांसेस भी काफ़ी बढ़ते हैं। But in other news, Ethereum foundation को स्टेट अथॉरिटीज़ इन्वेस्टिगेट कर रही हैं अबाउट, क्या बोलेंगे उसको, बेनामी प्रयोग किया जा रहा है इथेरियम के फंड्स का। खैर, SEC probing crypto companies in Ethereum investigating as hopes for ETF dim. एक तरफ बड़ी अटकलें हैं कि ईटीएफ मई में अप्रूव हो जाएगा, दूसरी तरफ एसईसी और इस तरह के कानूनी दाव पेच इस चीज़ को कहीं ना कहीं कश्मकश में रख रहे हैं। और मैं ना इस सिचुएशन का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, क्योंकि आज अगर इस बात की गारंटी मिल जाए कि इथेरियम का स्पॉट ईटीएफ आना है तो इथेरियम का प्राइस ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पंप हो जाएगा। मैं हमेशा सरप्राइजेस को ज़्यादा पसंद करता हूँ, खासकर जैसा कल हुआ, मार्केट एक्सपेक्ट नहीं करी थी कि जेरोम पॉवेल इतना अच्छा बोलेंगे और सडनली बिटकॉइन इकसठ हज़ार से अड़सठ हज़ार चला गया एक दिन के अंदर अंदर, जब आप सब, आप तो नहीं, कई लोग बिटकॉइन को ऑलरेडी राइट ऑफ कर रहे थे, उसको बियर मार्केट की तरफ सोच रहे थे, ऐसा उसका ऑपोजिट हुआ। वो तभी होता है जब मार्केट को एक सरप्राइज मिले, जिसको मैं अविश्वास की परिस्थिति कहता हूँ। और इस समय इथेरियम और इथेरियम की ईटीएफ को लेकर अविश्वास है, और आप अच्छे से जानते हैं इस चैनल पर कि अविश्वास के बाद क्या परिस्थिति आती है, वो है अचंभा। और आप अचंभित होंगे इथेरियम को आठ हज़ार डॉलर तक जाते हुए देखकर, और अक्सर हमें समय भी नहीं मिलता रिएक्ट करने का, ये चीज़ें इतनी तेज़ी से अपने टारगेट प्राइस पर जाती हैं, खासकर जैसे बिटकॉइन ने आपको अचंभित किया, कई लोग सोच भी नहीं रहे थे कि कैसे बिटकॉइन चौहत्तर हज़ार डॉलर तक चला गया, but that is how it works. और ऑल्ट कॉइन्स काफ़ी अच्छा परफॉर्म किए हैं, तो बधाई हो जिन लोगों ने मेरे कहने पर कल की मेरी कल और परसों की दो वीडियोस में मैंने आपको केवल एक ही मैसेज दिया था कि मुट्ठी बंद करके रखिए, अपना हाथ टाइट करके रखिए, आपके ऑल्ट कॉइन्स अच्छा परफॉर्म करेंगे। और कल आप अप्रिशिएट करने की बजाय मुझे थोड़ा अजीब लगा कि आपने भाषा को लेकर अपनी संवेदना दिखाई। प्रयास यही था कि मैं कार में बैठने के होने के बावजूद, अपने मित्रगणों और अपने रिश्तेदारों के आसपास होने के बावजूद मैंने ट्रैफिक में बैठ के वीडियो बनाई आपके लिए। और हाँ, अपडेट देना चाहूँगा अपने ट्रेड के बारे में भी, जिसपे कल करीब सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार डॉलर का लॉस था, वो काफ़ी लॉस कम हो गया है। इस समय आठ हज़ार डॉलर का फ्लोटिंग लॉस है, ये लॉस बुक नहीं हुआ है। तो जब ये ट्रेड क्लोज होगा तो हम आपको ज़रूर शेयर करेंगे कि हमने इस पर प्रॉफिट लिया या लॉस लिया। बट वीडियो बनाने के समय जब बिटकॉइन सड़सठ हज़ार पाँच सौ डॉलर का है तो इस पर आठ हज़ार डॉलर का लॉस है। और मेरा मानना है कि जैसे ही sixty eight sixty nine thousand dollar पार करेंगे, ये ट्रेड हमारा प्रॉफिट में आ जाएगा। तो आपके साथ साथ मैं भी इसी किश्ती में सवार हूँ, अगर आपका लॉस होगा तो मेरा लॉस होगा। और हाँ दोस्तों, शनिवार को, और अब वीडियोस का टाइम थोड़ा बदल जाएगा, इंप्रूव हो जाएगा क्योंकि मैं हैदराबाद में वापस आ गया हूँ और अब लॉन्ग वीकेंड भी है होली का, तो आपको काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने को मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। गिव अवे सवाल मैं पूछना चाहूँगा आपसे, जो कि इथीरियम के बारे में है। मैंने आपको इथीरियम के स्पॉट ईटीएफ के बारे में कुछ तारीख बताई थी, आपको या तो गूगल भी कर लीजिए इथीरियम का स्पॉट ईटीएफ कब अप्रूव होने वाला है, कमेंट भी लिखिए ताकि अविश्वास को आप अचंभे में इसी समय बदल सकें। अपना यूएसडीटी एड्रेस जरूर लिखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।